सारी घलत चीज़ें करके कभी भी किसी के साथ ठीक चीज नहीं हुई है जब तक कि आप सही चीज़ें नहीं करते तब तक आपके साथ सही चीज़ें बिलकुल नहीं होगी आपका डर, आपका गुसा ये सब एक ऐसे मन की उपज हैं जिसकी कमान आपने नहीं संभाली है आपका मन आनंद पैदा करने के काबिल है आपका मन डर पैदा करने के काबिल है आपका मन चिंता, बेचैनी, शांती, वेदना, परमानंद पैदा करने के काबिल है ये कुछ भी पैदा कर सकता है ये वो चीजें पैदा कर रहा है जो आप नहीं चाहते, ऐसा सिर्फ इसलिए है क्योंकि आप इसे संभालना नहीं जानते, किसी को भी अपने डर, अपने गुसे या उनकी जो भी चीज हो उसे संभालने की जरूरत नहीं है, और नहीं किसी को खुशी या शांती या आनंद खो करनी होगी कि जो शांदार कंप्यूटर आपके सिर में फिट है, उसका कीबोर्ड कहा है, आप नहीं जानते कि कीबोर्ड कहा है, तो आप सारे घलत बटन दबा रहे हैं, तो हर तरह की चीजें हो रही हैं, तो आप या तो इस मन को एक चमतकार बना सकते हैं, या आप इसे प तो घुसे और डर के रूप में पीडा के लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस उत्पादन प्रक्रिया को रोकना होगा, नकी उत्पाद को आपको बस इसके उत्पादन को रोकना होगा और एक अलक उत्पाद शुरू करना होगा, आपको ये पक्का करना होगा कि इससे आनंद पैदा हो रहा है, इससे खुशी पैदा हो रही है, क्योंकि वही मन उसके भी काबिल है, कभी कभी आप खुश होते हैं, कभी कभी, एक वह आदमी ऐसा क्यों है तो यह आनंद पैदा करने के काबिल भी है तो आपको बस कीबोर्ड में जे हमेशा रहता है क्या आप कम्प्यूटर जानते हैं यह वहीं पर है अगर आप इस तरह ऐसे ऐसे करेंगे तो पीडा पीडा और पीडा और अगर आप वो बटन दबाए रखेंगे तो पीडा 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 बढ़ती जाएगी आपको पता होना चाहिए कि हाथों को कीबोर्ड से दूर कैसे रखना है और बस वही बटन दबाना है जो आप चाहते हैं अब ही आप अंजान है आप ये भी नहीं जानते कि ये कहां बटन खुद दब रहे हैं अगर आप ठीक से नहीं सोच सकतें ये वहाँ नहीं है ये गलत बटन है ये गलत बटन है तो तो अपने शरीर की कमान संभालने के लिए अपने मन की कमान संभालने के लिए अपनी उरजाओं की कमान संभालने के लिए हर चीज़ जो आप हैं उसकी कमान संभालने के लिए साधना है उन्हें अपने हाथ में लेने के बजाए आप बस एक अच्छे उत्पाद की कामना कर रहे हैं ये उस तरह से नहीं होगा जीवन ने कभी इस तरह काम नहीं किया है किसी के लिए भी नहीं सारी घलत चीज़ें करके कभी भी किसी के साथ ठीक चीज नहीं हुई है जब तक कि आप सही चीज़ें नहीं करते तब तक आपके साथ सही चीज़ें बिलकुल नहीं होगी